Hello everyone, this is Mayank Mahajan. Welcome to my channel. If you find my videos useful, so please like, subscribe and share my videos. अगर आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। So moving to next question second, AD is an altitude of an isosceles triangle ABC in which AB equal to AC. Show that AD bisects BC, AD bisects angle A. तो आपको बोला गया है यहाँ पर, आपको फिगर नहीं यहाँ पे दी है तो फिगर खुद आपको ड्रॉ करनी है। तो बोला गया है ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है, तो एक ट्राइंगल हम ड्रॉ कर लेते हैं आइसोसेलेस, जिसमें आपको बोला गया है A B equal to A C. तो यहाँ पे एक ट्राइंगल हमने ड्रॉ कर ली जिसमें आपको बोला गया है, यहाँ पे हम नाम दे देते हैं ए बी एंड सी। इसमें आपको बोला गया A B equal to A C आपको दिया हुआ है। देन आपको बोला गया A D is an altitude. So A D जो है वो आपके पास एल्टीट्यूड है। एल्टीट्यूड का मतलब हो गया ए डी आपके पास क्या हो रहा है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है। एल्टीट्यूड का मतलब आपके पास होता है परपेंडिकुलर एक तरह से, ठीक है। तो परपेंडिकुलरली आपके पास ए डी बन गया। अब आपको बोला क्या है, firstly A D bisect B C आपने प्रूव करना है और सेकंड बताना है A D bisect angle A. तो A D bisect B C, bisect का मतलब मैंने बताया था जो दो इक्वल पार्ट्स में जब हम किसी चीज़ को बांटते हैं उसका मतलब होता है बाइसेक्ट। तो ए डी आपको बोला गया है कि ए डी ने बी सी को दो हिस्सों में बांट दिया, मतलब आपको क्या प्रूव करना है, B D equal to D C prove करना है। तो अगर मैं इन दो ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दूं, अगर Triangles कॉन्ग्रुएंट प्रूव होगी तो ये ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएंगे और मतलब A D bisect B C हो जाएगा। तो हमने क्या करना है, फर्स्ट पार्ट में दोनों Triangles को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। तो हम क्या लिखेंगे, in triangle A B D and triangle A C D. तो इनमें क्या क्या इक्वल है वो देखते हैं। सबसे पहले आपको A B equal to A C आपको बोला गया है, so A B equal to A C ये आपको गिवन है। सेकंड ए डी दोनों ट्राइंगल में कॉमन है, तो A D equal to A D हम लिख सकते हैं, A D equal to A D common side है। नेक्स्ट वन आपके पास आपको क्या दिया गया यहाँ पर, देखो ये 90 डिग्री एल्टीट्यूड है, तो ये और ये 90 डिग्री के एंगल बना रहे हैं यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो A D B equal to A D C, A D B equal to A D C और ये क्या हो गए 90 डिग्री ईच, ठीक है। तो कौन सा रूल लग गया, आर एच एस रूल, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है और बाकी दो साइड्स इक्वल होती है, तो उसमें हम बोलते हैं right angle hypotenuse side rule लगता है कॉन्ग्रुएंस का। तो मतलब by R H S rule triangles क्या हो गई आपके पास, कॉन्ग्रुएंट। तो triangle A B D congruent triangle A C D. अब ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट होगी तो B D equal to D C हम लिख सकते हैं बाय सी पी सी टी। तो this implies B D equal to D C by C P C T.
अब दोनों इक्वल हो गए तो मतलब क्या हो गया, अगर ये इक्वल है तो ए डी ने बाइसेक्ट कर दिया बी सी को, तो इसका मतलब क्या हो गया, this implies A D bisects B C. तो ये आपके पास फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट में क्या पूछा गया है, A D bisect angle A, तो ए डी ने एंगल ए को बाइसेक्ट कर दिया, मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल करना है। तो क्योंकि मैंने दोनों Triangles को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके रखा है तो ये एंगल और ये एंगल भी बाई सी पी सी टी हम इक्वल कर सकते हैं। तो अगर ये इक्वल हो गया हमारे पास तो क्या हो गया, आपके पास हम लिख सकते हैं A D bisect angle A. तो हम क्या लिखेंगे, angle B A D equal to angle C A D. So हम यहाँ पे क्या लिखेंगे सेकंड पार्ट में, angle B A D equal to angle C A D, और क्या हो जाएगा बाय सी पी सी टी। अगर दोनों एंगल इक्वल हो गए तो उसका मतलब क्या हो गया, this implies कि ए डी ने क्या कर दिया, एंगल ए को कर दिया बाइसेक्ट। ठीक है, तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड कंप्लीट हुआ। Moving to next question. So next question is third. Two sides A B and B C and median A M of one triangle A B C are respectively equal to sides PQ and QR and median PN of triangle PQR. Show that triangle ABM congruent triangle PQN, triangle ABC congruent triangle PQR. So आपको क्या बोला गया है यहाँ पर, आपको बोला है कि दो Triangles आपके पास है ABC and PQR, जिसमें AB जो है वो PQ के इक्वल दिया हुआ है, इसमें जो AM मीडियन है वो PN मीडियन के इक्वल है, तो मतलब ये और ये वाली साइड इक्वल है। थर्ड बोला गया है जो BC है वो इक्वल टू QR आपके पास है, BC आपके पास QR के इक्वल आपको दी हुई है। और बोला गया है कि AM और PN इसमें मीडियन है और आपको जो प्रूव करना है वो आपको ये प्रूव करना है ABM congruent PQN, ABC congruent PQR। ठीक है, अब दो Triangles को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है ABM and PQN को। अब देखो कॉन्ग्रुएंट जब हमें प्रूव करना होगा तो हमें कम से कम तीन चीज़ें चाहिए जो इक्वल, ताकि Triangles कॉन्ग्रुएंट हो। तो ये तो इक्वल दिया हुआ है, ये भी इक्वल दिया हुआ है, लेकिन जो तीसरी चीज़ यहाँ पे कुछ भी इक्वल आपको नहीं दी गई है, ना ही एंगल्स की बात की गई है, आपको ये बी सी लाइन इक्वल दी है ना कि बी एम। ठीक है ना, आपको ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, आपको ये और ये इक्वल नहीं दिया गया, आपको ये लाइन और ये लाइन इक्वल की है। तो सबसे पहले मेरा काम होगा कि मैं B M equal to Q N prove कर दूँ। अगर ये इक्वल प्रूव हो गए तो तीन साइडें इक्वल होगी, तो हम ट्राइंगल को, इन दोनों Triangles को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकते हैं। तो पहला काम होगा B M equal to Q N करना। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, देखो जो बी सी आपके पास है यहाँ पर, ए एम उसका मीडियन है, मीडियन अगर है तो मतलब इसने क्या किया, इसको दो पार्ट्स में बांट दिया, मतलब बी एम जो है वो हाफ बी सी हम लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या लिखेंगे प्रूफ में, हम, हम लिख रहे हैं A M is median of triangle A B C. A M जो है मीडियन है, तो मतलब बी एम क्या लिख सकते हैं हम, half B C. So B M equal to half B C, ये होगी हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन। सिमिलरली हम यहाँ पे देखो क्यू है, क्यू आर इस पी क्यू आर ट्राइंगल में पी एन जो है वो मीडियन है, तो क्या हो जाएगा, जो क्यू एन है वो इसका हाफ हो जाएगा। तो मैं सिमिलरली हम लिखेंगे यहाँ पर जो पी एन आपके पास है is median of triangle P Q R. अगर ये मीडियन है तो क्यू एन हो जाएगा half Q R. So Q N की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाफ क्यू आर, और ये बन गई हमारे पास सेकेंड इक्वेशन। तो आपको यहाँ पे क्या दिया गया है, B C equal to Q R दिया हुआ है, ठीक है ना। बी सी और क्यू आर इक्वल है, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, here B C equal to Q R. अब B C equal Q R आपके पास गिवन आपको दिया हुआ है, अगर ये गिवन है तो अगर मैं हाफ लिख लूँ दोनों साइड मल्टीप्लाई करके तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो मतलब half B C equal to half Q R भी इक्वल होगा, है ना। अगर B C equal to Q R है, अगर मैं हाफ दोनों साइड मल्टीप्लाई किया तो ये टर्म भी इक्वल रही। अब देखो फर्स्ट एंड सेकंड की बात आप करते हैं, अगर राइट हैंड साइड इक्वल है, देखो यहाँ पे राइट हैंड साइड हमने इक्वल कर दी तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएगी। हाफ बी सी अगर हाफ क्यू आर के इक्वल है तो बी एम की भी किसके इक्वल हो जाएगा, क्यू एन के। तो दिस इम्प्लाइज क्या हो गया, B M equal to Q N, और ये हमारे पास आ गई इक्वेशन थर्ड। अब जो मैं पूछा गया था उस पर बात करते हैं। फर्स्ट पार्ट में आपको बताना है A B M congruent P Q N, तो दोनों Triangles को लिख लेते हैं। सो पहले in triangle A B M and triangle P Q N, तो यहाँ पे क्या क्या इक्वल है, A B equal to P Q, so A B equal to P Q जो आपको गिवन दिया हुआ है। नेक्स्ट आपके पास P M, sorry A M equal to P N, ये भी गिवन है, A M equal to P N ये भी आपको गिवन है। और थर्ड अभी हमने प्रूव किया B M equal to Q N, so B M equal to Q N, और हमने कहाँ से लिखा ये, फ्रॉम इक्वेशन 3 से। अब क्या हो गया, बाय ट्रिपल एस रूल क्या होगी, Triangles होगी congruent. So by S S S rule triangle A B M congruent triangle P Q N, so triangles congruent prove हो गई। अब देखो नेक्स्ट हमें जो प्रूव करना है वो करना है A B C and P Q R, A B C and P Q R, ठीक है। इसको प्रूव करने से पहले देखो ये ट्राइंगल अगर कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गई तो ये एंगल इसके इक्वल हो सकता है बाई सी पी सी टी, तो इसको लिख लेते हैं अभी angle P, angle B equal to angle Q लिख लेते हैं, रीजन हम लिख लेंगे बाई सी पी सी टी जो नेक्स्ट हमें यूज होगा, तो इसके लिए इसको हम ले लेते हैं इक्वेशन 4। तो नेक्स्ट में हम लिखेंगे सेकंड पार्ट में A B C and P Q R को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है, तो A B C and P Q R की बात करते हैं।
सो सेकंड पार्ट में in triangle A B C and triangle P Q R, so क्या क्या चीज़ें इक्वल हैं इनमें, तो यहाँ पर पहले तो A B equal to P Q आपके पास है, so A B equal to P Q it is given. Next B C equal to Q R भी क्वेश्चन में दिया हुआ था, तो ये साइड और ये साइड भी इक्वल है, so B C equal to Q R और ये भी आपके पास गिवन है। नेक्स्ट चीज़ अभी देखो मैंने अभी फाइंड आउट करी क्या, angle B equal to angle Q, क्योंकि यहाँ पे और चीज़ इक्वल नहीं थी तो मैंने पहले इसको इक्वल करके रख दिया था बाई सी पी सी टी से इन दो ट्राइंगल से। तो हम लिख सकते हैं एंगल बी, ये एंगल बी इस ट्राइंगल में भी आ रहा है और एंगल क्यू इस ट्राइंगल में आ रहा है, तो दोनों इक्वल है, तो हम क्या लिख देंगे angle B equal to angle Q, और ये हमने लिख दिया फ्रॉम इक्वेशन 4। ठीक है, तो कौन सा रूल लगा, S A S rule. So by S A S rule triangle A B C congruent triangle P Q R. So triangle आपके पास कॉन्ग्रुएंट प्रूव होगी और हमारे पास थर्ड क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। सो आज यहीं पे स्टॉप करते हैं, नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Till then thank you.